हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग। आज मैं आपके लिए एक पेपर प्रोडक्ट्स यानी पेपर बनाने वाली कंपनी लेकर के आया हूँ, जो paper paper sorry paper products crisp tissue and towels, decor grades, food grades, pharma grades etcetera, यानी इन सब चीज़ों में अपना बिजनेस डील करती है, यानी पेपर मेकिंग कंपनी है। इसका करंट प्राइस चल रहा है forty nine point four rupees, यानी उनचास रुपये, यानी पचास रुपये मान करके चल सकते हो। इसका मार्केट कैप है चार सौ सत्तर करोड़। इसका पीई रेशियो है बारह दशमलव तीन, आर ओ सी है सोलह दशमलव एक परसेंट, आर ओ ई है तेरह दशमलव दो परसेंट। इसका बुक वैल्यू है उनचास दशमलव तीन। इसने हाई बनाया है पचपन रुपये का और लो बनाया है इकतीस रुपये का। डिविडेंड पे आउट करती है zero point six zero percent. इसका फेस वैल्यू है एक रुपये। प्रमोटर के पास काफ़ी अच्छी होल्डिंग है इकहत्तर परसेंट। डेप्ट टू इक्विटी रेशियो है ज़ीरो पॉइंट वन फोर। इस साल इसने प्रॉफिट कमाया चौंतीस करोड़ पाँच लाख, यानी सॉरी चौंतीस करोड़ पचास लाख। डेप्ट है इसके ऊपर, कर्ज है पचास करोड़ चालीस लाख। ईपीएस है चार रुपये छियानवे पैसे। Company is expected to give quarter result. Company is expect, उम्मीद किया जा रहा है कि अच्छा क्वार्टर, इस क्वार्टर का अच्छा रिजल्ट आएगा। देखो प्रोस एक है, कॉन्स दो है, ज़्यादा है नहीं इसमें। इसका सेल्स देख रहे हो कितना दमदार है, हर साल इंक्रीज होता हुआ है, हो रहा है इसका सेल्स। ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखो छब्बीस छब्बीस, दो साल से कंटिन्यूस एक ही रेशियो में ट्रेड कर रहा है, मतलब प्रॉफिट आ रहे हैं छब्बीस छब्बीस करोड़ का। बिफोर नेट प्रॉफिट इसका अठारह अठारह लाख, काफ़ी अच्छा प्रॉफिट आ रहा है। ईयरली बेस में देखा जाए तो मार्च ईयरली बेस में भी काफ़ी अच्छा प्रॉफिट देखने में आ रहा है। पहले आया था, पिछली बार आया था तीस, फिर पैंतीस, फिर सैंतालीस, काफ़ी अच्छा। अब आइए चलते हैं प्रमोटर की होल्डिंग्स पे। इकहत्तर दशमलव जीरो पाँच परसेंट की प्रमोटर होल्डिंग है। एफ आई आई एस के पास पैंतालीस परसेंट इंक्रीज हो रही है होल्डिंग, और डी आई आई के पास तो होल्डिंग है ही नहीं। पब्लिक के पास twenty eight point four nine, अट्ठाईस उनतीस परसेंट की होल्डिंग है।
इंडिविजुअल का कोई पैसा नहीं है क्योंकि प्रमोटर ने ही स्टॉक बाय करके रखा है, बस एक ही इंडिविजुअल है, हम्म, हलान प्रॉपर्टीज प्राइवेट लिमिटेड। इसका हाँ, तो ये कंपनी काफ़ी बेहतर मुझे लग रही है। हाँ ठीक है, ये सब देखते हुए इसका जो फंडामेंटल है और इसका हम वो देख लेते हैं टेक्निकल कैसा है, चार्ट पैटर्न कैसा काम कर रहा है। देखो ये कंपनी बहुत समय, कुछ समय पहले 2017 में तेरह रुपये पर ट्रेड करती हुई कर रही थी, फिर वो उसने हाई लगाया है बत्तीस रुपये का, फिर नीचे आया बारह रुपये अपने सपोर्ट लेवल पर, फिर इसने हाई बनाया चौबीस का, फिर इसने ब्रेकआउट दिया, फिर बूम पैंतालीस पे पहुंचा, अभी फोर्टी नाइन पर है। आ, अगर इसका वीकली चार्ट पैटर्न देखा जाए तो आप इस लेवल पर बाय करके चल सकते हैं फोर्टी फोर के लेवल पर। और इसका अगर ये लगाता है, ब्रेकआउट करता है, तो ये आपको डबल ट्रिपल भी करके दिखला सकता है, क्योंकि ये जब भगेगा तो बहुत ही स्पीड भगेगा। लेकिन ये अभी ऑल टाइम हाई पे है, तो आप कोशिश करो कि अपने नज़रों में बना के रखो। ये आपको 45 के लेवल पे मिलता है तो डेफिनेटली बाई करना, क्योंकि अभी इसका सपोर्ट जो नहीं बन रहा है, ठीक है। इसने ब्रेकआउट तो ब्रेकआउट दे ही दिया है, इस सपोर्ट को टच करके ही ऊपर जाएगा अगर जाना होगा तो। तो 45 इसका सपोर्ट जोन है। और एक बात ये भी जान लो आप, ये हाई हायर का पैटर्न बनाते हुए जा रहा है। देखो पहला हाई यहाँ पे, ठीक, फिर दूसरा, फिर तीसरा, अब वहाँ से आ जाओ यहाँ देखो पहल पहला फिर दूसरा, मतलब ये हायर हाई का पैटर्न बनाते हुए ऊपर निकल रहा है आस्ते आस्ते, ठीक है। तो आप इन, इन कहीं लेवल में बाय करके चल सकते हो। कहाँ गया ये 45 वाले लेवल पे, यहाँ के वो रेजिस्टेंस ले, सॉरी सपोर्ट ले सकता है। और आप इसका चौवालीस रुपये का, चौवालीस रुपये अगर ये इसे इसके नीचे जाता है तो ये आपको सैंतीस और इकतीस तीस रुपये का लेवल दिखला सकता है, अगर ये रेजिस्टेंस पे सपोर्ट नहीं बना पाता है। देखना ये पहले सपोर्ट कहाँ बनाता है। अगर 45 के लेवल में सपोर्ट बना दे, चार पाँच दिन बिता ले, कुछ दिन बिता ले, एक आध हफ्ता एक आध महीना, तो समझ लो ये नीचे नहीं जाएगा। अगर नहीं बिता पाता, नीचे चला जाता है, तो आप नीचे के लेवल में बाई करके चल सकते हो और ये डेफिनेटली आपके पैसे को डबल करके देगा। जो इसकी स्पीड है बहुत हाई स्पीड है। और पेपर सेक्टर का ये है और पेपर में जानते ही हो, बिना पेपर का कोई काम होने वाला नहीं आज के डेट में। तो इस लेवल में बाई करके चल सकते हो। अगर नीचे के लेवल में मिले, मान लो यहाँ बाई कर लेते हो, ठीक है, चौवालीस पैंतालीस रुपये के लेवल पे, इसे अपना सपोर्ट बना लेता है, इस लेवल बाई कर लेते हो। बाई चांस अगर ये इस लेवल पर आता है इकतीस वाले, तो यहाँ आपको एवरेज करना होगा, कुछ स्टॉक एवरेज करके चलना होगा, ठीक है। तो दोस्तों इस कंपनी का नाम क्या है आपको पता है? Pudumjee, Pudumjee paper production limited. तो ये कंपनी मुझे तो बहुत बेहतरीन लग रही है और डिविडेंड भी पे आउट करती है, इसका सेल्स भी काफ़ी अच्छा है, प्रॉफिटेबल कंपनी है। आप इस कंपनी को अपनी नज़रों में रख के चल सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। हाँ, अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक, वहाँ जाकर के आप डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो और आप भी इन्वेस्टमेंट या ट्रेडिंग कर सकते हैं, ठीक है।